Okay, so hello everyone, this is going to be the very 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 important for all of you. जितने भी सारे जैम एस्पिरेंट्स हो, ये वीडियो ज़रूर देखें। Must watch video for JAM aspirants. Correct approach to solve MCQ, MSQ and NATs. First of all, MSQ मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, MSQ मतलब MCQ मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, MSQ मतलब multiple selective questions and NAT मतलब न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो आपके पास ये रहेगा कि सर हम लोग MCQ या फिर MSQ या फिर NAT इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें। देखो, फॉर MCQ आपको क्या करना है, डेफिनेटली सर बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। ओके, तो सॉल्विंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्वेश्चंस को रीड करना बहुत ज़रूरी है। रीड करना इसलिए ज़रूरी है, वहाँ पे कभी कभार ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि which one is correct and which one is not correct. तो नॉट और इनकरेक्ट, ये जो दो वर्ड है ना, इन दो वर्ड को बहुत ध्यान से देखना, यहाँ से आप लोग बहुत ज़्यादा गलती करते हो। उसके बाद क्वेश्चंस को क्लियरली पढ़ो और उसमें क्या पूछा गया है ये अंडरस्टैंड, ये एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करो। फिर जब आप लोग ऑप्शन देखते हो, यूजुअली क्या होता है, दो या तीन ऑप्शन, मतलब एक या फिर दो ऑप्शन ऐसा दिया रहेगा जो कि बिल्कुल ही एलिमिनेट हो सकता है, तो उसको पहले एलिमिनेट कर लो। फिर बाकी जो दो ऑप्शन या फिर तीन ऑप्शन बचेगा उनमें से आप लोग कोशिश करो ढूंढने की। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से पहले read the question carefully, then eliminate the obviously wrong wrong choices, then analyse इस ऑप्शन। पहले तो ऑप्शन मतलब क्या किया आपने, रॉन्ग चॉइस को एलिमिनेट किया, उसके बाद आपका एनालाइज करना है ऑप्शंस को, जरूर करना। Use strategies for guessing, this is second part और last part, and review your choices, and this is the ultimum part जहाँ पे आपको रिव्यू करना है आपका जो क्वेश्चन आप लोगों ने आंसर किया है उसको। बट यहाँ पे ये जो तीन पॉइंट है, ये तीन पॉइंट आपको ज़रूर याद रखना है। एक तो आपके पास नेगेटिव मार्किंग है, तो जब तक आप 90% श्योर नहीं हो, एटलीस्ट 80 टू 90% श्योर नहीं हो, तब तक कोई भी क्वेश्चंस को ऐसे तुक्का लगा के मत चले आना। एटलीस्ट आप अगर 80 टू 90% श्योर हो तभी आप उस क्वेश्चंस को आप ज़रूर अटेम्प्ट करना। ठीक है, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि यहाँ पे अगर आपके पास एक भी नेगेटिव मार्किंग हो जाएगा तो वो आपका रैंक को बहुत पीछे लेके चले जाते हैं। तो इसीलिए इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है आपको कि जब तक मैं श्योर नहीं हूँ क्वेश्चंस ना मैं मार्क करूँ ना मैं ऑप्शन करूँ। उसके बाद क्वेश्चन अगर मार्क भी करते हो और आपको डाउट भी रहता है, आपको रिव्यू का ऑप्शन है, तो रिव्यू करना मत भूलना। तो ये जो दो तीन पॉइंट्स है ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो नेगेटिव में नेगेटिव मार्किंग है in case of MCQ questions, वहाँ पे क्वेश्चन में नॉट और इन कैसा गिवन है, एलिमिनेट द रॉन्ग चॉइसेस, वो उसके साथ जब तक आप श्योर नहीं हो तब तक अच्छे से उस क्वेश्चन को सॉल्व मत करना, उस क्वेश्चन को मार्क मत करना, सॉल्व तो ज़रूर ज़रूर करना, उसके बाद बाकी एनालाइज करना। एंड अगर आपको कुछ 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 क्वेश्चन में ऐसा होता है कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आप श्योर हो बट हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो, उस केस में आप गेस कर सकते हो। लेकिन गेस करने के लिए क्या स्ट्रेटेजी यूज़ करना चाहिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जो ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता है उसको एलिमिनेट करो।
एलिमिनेट जो हो सकता है उसको एलिमिनेट करो, क्योंकि एलिमिनेट अगर नहीं करोगे, एलिमिनेट अगर नहीं करोगे तब आप चारों ऑप्शन लगेगा कि ये चारों ऑप्शन ही हो सकता है आपके पास करेक्ट हो। उसके बाद और क्या रहेगा, उसके बाद ये रहेगा कि <clears throat> एक तो एलिमिनेट का ऑप्शन और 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 हमारे पास ये रहेगा, आ, मैं क्या सोच रहा था, यस हाँ, तो गेस के लिए अब गेसिंग में यही एलिमिनेट करना एंड उसके बाद थोड़ा सा समझ के देखना, एनालाइज करके देखना कि कौन सा ऑप्शन हो सकता है और नहीं, स्पेशली यूनिट वाइज देखना। यूनिट अगर गिवन है तो यूनिट वाइज आपको देखना चाहिए कि ऑप्शन क्या होने वाला है, सही और नॉट। तो ये आप MCQ सॉल्व करने का बेस्ट तरीका हो जाएगा। दूसरा हो जाता है आपके पास MSQ सॉल्व करने के लिए। MSQ कैसे सॉल्व करें सर? MSQ सॉल्व करने के लिए आपके पास ये सारे जो पैतरा है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। First of all MCQ questions को पढ़ो अच्छे से, दस क्वेश्चन रहेगा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तो डेफिनेटली ये दस क्वेश्चन फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये याद रखना है कि हमें अटेम्प्ट करना ही करना है, हमें अटेम्प्ट करना ही करना है टेन क्वेश्चंस को। दस क्वेश्चन में एक भी क्वेश्चन को छोड़ के मत आना, हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है। बट क्या क्या ज़रूरत होगा, एक तो detail knowledge and concept of the topic, जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा गया है उसके हर एक पॉइंट्स को या फिर डिटेल नॉलेज को आपके पास होना चाहिए। तो इसीलिए थोड़ा सा जब आप लोग पढ़ते हो, रिवीजन करते हो, हर एक पॉइंट्स को थोड़ा सा ध्यान दे के पढ़ना, समझ के पढ़ने की कोशिश करना, रीड करना है, एनालाइज करना है, उसके बाद फिर मार्क करना है। तो this two are the most important thing. Question को अच्छे से पढ़ना, वहाँ पे भी कुछ भी ट्रिक्स यूज हो रहा है तो उसको देखना। देन कॉम्बिनेशंस को चेक करना है आपको, कैसा कॉम्बिनेशंस गिवन है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्या होता है कि तीन या चार स्टेटमेंट दिया रहेगा, one two can be correct, two three can be correct, three and four can be correct, one two three can be correct, इस तरीके से आपको वो गुमराह कर सकता है। तो उस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। देन क्या होगा, अटेम्प्ट करना है सबको ही, मैं जय मैंने बताया अटेम्प्ट करना है सबको ही, no partial, no negative marking as well as कोई भी पार्शियल मार्किंग नहीं है। तो अगर आप तीन ऑप्शंस करेक्ट है, आपने दो ऑप्शंस करके आए, सर मार्क्स मिलेगा? नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आपको अटेम्प्ट करना सबको ही है, लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो पार्शियल मार्क भी नहीं मिलने वाला है आपको, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना। And last but not the least, वो है हमारे लिए हो जाते हैं सर एनएटी। एनएटी सॉल्व करना। एनएटी सॉल्व करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चाहिए फॉर्मूलाज। तो फॉर्मूलाज के लिए आपको क्या चाहिए, फॉर्मूलाज के लिए आपको चाहिए प्रैक्टिस। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। फिजिकल केमिस्ट्री के जितने भी सारे फॉर्मूलेज है एक जगह पे लिखना स्टार्ट कर दो। फिजिकल केमिस्ट्री के जहाँ पे भी जितने भी सारे फॉर्मूलाज है एक कॉपी बनाओ, एक कॉपी में वो कॉपी ले लो या फिर ए फोर साइज पेपर ले लो, उसमें सारे फॉर्मूलाज लिखते हुए जाओ, उसमें सारे फॉर्मूलाज लिखते हुए जाओ, इस पार उस पार जिस बार भी लिखना है आपको, तो इसका एक छोटा सा कॉपी टाइप बना लो, ताकि दो तीन पेजेस के जहाँ पे सारे आपको क्या मिल जाएगा, फॉर्मूलाज मिल जाएगा, जो फॉर्मूला आप यूज़ करके इजीली लाइक रिवीजन करने के लिए हर रोज़ वो रिवीजन करते जाओ तो वो आपके लिए बहुत बेहतरीन हो जाएगा। सो इसीलिए रीड केयरफुली क्वेश्चंस को, देन प्रॉपर फार्मूला का यूज़ करना, यूनिट को ज़रूर ध्यान रखना। यहाँ पे भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो अगर आप सही से दे रहे हो आंसर तो बिल्कुल सही आएगा, अगर थोड़ा सा भी गलती है तो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे एक तो यूनिट को ज़रूर आपको ध्यान रखना है, unit is the most, most important thing. Unit conversions आपको आना चाहिए, यूनिट कन्वर्जन्स आपको आना चाहिए। तो यूनिट कन्वर्जन्स के ऊपर भी ज़्यादातर आपको क्या करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। And expect exact value should be written with the sign. Even sign को भी आप लोग भूलना मत कि साइन नहीं ज़रूरत है, स्पेशली थर्मोडायनामिक्स के केस में क्या होता है, हम लोग नेगेटिव वैल्यू बहुत आते हैं, delta H, delta S, delta U, इसके केस में बहुत ज़्यादा नेगेटिव पॉजिटिव वैल्यू आने की चांसेस होते हैं, डेल्टा जी। तो ये सारे चीज़ों को बहुत ज़रूर याद रखना, एग्जैक्टली क्या वैल्यू है उसके साथ जो साइन होगा वो। तो ये जो पार्ट है तो ऑब्वियसली एंड बाकी स्कोरिंग पार्ट है, क्योंकि यहाँ पे एक मार्क्स के दस क्वेश्चंस रहेंगे, दो मार्क्स के दस, दस क्वेश्चंस रहेंगे। ये जो पहला दस क्वेश्चन है इजी, ईजीएस्ट लेवल पे रहेगा, ये ईजीएस्ट लेवल पे रहेगा। यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा, थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा, टफ नहीं बोलूँगा, थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो टेन क्वेश्चंस है, यहाँ पे जो टेन क्वेश्चंस है, इन टेन क्वेश्चंस को ज़रूर करके आना है। बाकी ये जो टू, दो मार्क्स के जो द-, बाकी दस क्वेश्चन होगा उस क्वेश्चन को आप डेफिनेटली, डेफिनेटली देख के सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप ये जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है इस क्वेश्चंस को, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो। स्कोरिंग पार्ट है, स्कोरिंग पार्ट है आपका डेफिनेटली आपको मिल जाएगा स्कोर करने के लिए। उसके साथ साथ वर्चुअल कैलकुलेटर यूज़ करना ज़रूर यूज़ कर दो अभी से। वर्चुअल कैलकुलेटर के लिए हमारे iit jam चैनल पे ही मैंने एक वीडियो बनाया है, वहाँ पे जाके आप डेफिनेटली रिफर कर सकते हो, ठीक है। वर्चुअल कैलकुलेटर टूर करके iit jam chemistry चैनल पे ही, जहाँ पे आप ये वीडियो देख रहे होंगे, तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा। आई होप ये आपके लिए क्लियर है। So that's all for today. Thank you everyone, thank you so much and thank you for watching. Thank you.